तो आज हम वेक्टर में पढ़ेंगे अपना टॉपिक प्रोडेक्ट ऑफ वेक्टर्स ठीक है तो मल्टिप्लिकेशन के बारे में हम सब जानते हैं अभी तक हमने मल्टिप्लिकेशन को पढ़ा भी है ठीक है जैसे हम लिख देते हैं कि 3 into 2 हम कह देते हैं 6 इसे लिख देते हैं 3.2 उसको भी हम क्या बहुत देते हैं 6 कि कि सब जानते हैं इसमें क्या है कि जो थ्री एंड़ टू कि आर कि स्केलर्स तीन और दो दोनों के स्केलर एक तरह से तो यह कोई नंबर है हमारे पस यह सब हमने अभी तक पढ़ा है इसमें हमने कभी ऐसा नहीं सोचा कि 3 की डिरेक्शन का होगी तो फिर इनका प्रोड़क्ट क्या आएगा ऐसा सिंबल लगा है तो क्या है इसा सब्सक्राइब नहीं सिदा ही सोचा है कि 3 और 2 का मल्टिप्लिकेशन 6 होता है तो ठीक है आज हम कुछ नया पढ़ेंगे इसमें कि अगर मालो किसी वेक्टर को इंक्लूड किया जाए मल्टिप्लिकेशन में कि देखें कि इफ इफ वेक्टर इस मल्टिप्लाइड बाई ए स्केलर बाई ए स्केलर दें वी गैटेशन वेक्टर अगेशन ओकेशन मालनी जा हमारे पास एक वेक्टर है ए ठीक है इस वेक्टर इको हमने क्या किया दू से मल्टिप्लाइड कर देते है इसको मल्टिप्लाइड ए बाई तू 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 जस्ट ए रंबर देन वी गैट टू ए ए अनादर वेक्टर हैं दबल मेगनिट एक वेक्टर हमें मिलेगा जो पहले वाले वेक्टर से जिसका magnitude क्या होगा उस double होगा क्योंकि हमने 2 से multiply किया अगर 3 से multiply करते तो वो 3 times होता ठीक है तो यह हमारे पास एक वेक्टर और इसकी direction क्या रहेगी जो पहले वाला वेक्टर हमारे पास a था उसी क्या लोग यह 2a वेक्टर रहेगा तो जब किसी स्केलर से multiply करते हैं तो हमें वापीस एक वेक्टर ही मिल जाता है ठीक है इसमें हमें कोई और जाता सोचने की ज़रत नहीं है simply एक वेक्टर है उसको हमने किसी भी number या किसी भी स्केलर से multiply किया तो हमें दूसरा एक वेक्टर मिल जाता है जिसकी direction वहीं रहेगी जो पहले वा हैंगे वेक्टर वेक्टर का multiplication उसमें क्या होगा हमारे पास ठीक है तो सबसे पहले इसमें हमारे पास आता है कि कि देखिए चलो इसमें में लिख देता हूं इसमें अगर हमारे पास एक स्केलर multiply by a vector ठीक है तो हमें क्या मिलेगा वापीस एक वेक्टर ही मिलेगा ठीक है दूसरा हमारे पास होता है कि एक वेक्टर हो जाए multiply by ये वेक्टर तो हमें एक स्केलर मिल सकता है ये probability है ठीक है अगर हमारे पास एक वेक्टर को वेक्टर से ही multiply किया जाए तो ये भी हो सकता है कि हमें एक वेक्टर मिलेगा तो ये तो हमने ये वाला तो हमारा ये रहा स्केलर को वेक्टर से अब हमें दो चीजें सीखनी है एक कौन सा वेक्टर को वेक्टर से मल्टिप्लाई करें तो हमें स्केलर कम मिलता है और वेक्टर को वेक्टर से मल्टिप्लाई करें तो हमें वेक्टर ही कम मिलता है ठीक है तो सबसे पहला जो हमारे पास है वेक्टर इंपर आँने यह जो प्रड आस प्रोडेक्ट का नाम होता है स्केसाइब प्रोडेक्ट या फिर इसको बोलते हैं डाट प्रोडेक्ट मैं कि इसमीट्रेनगो TOP और गदो प्रोडेक्ट इसमें क्या होता है कि जब हमारे पास एक वेक्तर है ऐसे एक वेक्टर ए और ये वेक्टर अब देखिए इन दोनों में हमने बता रहा है टेल और टेल के बीच एंगल लेना होता है नें ना लेकिन टेल ओटेल की बीच एंगल कौन सा लेंगे यह इंग जो जो छोटे वाला इंगल होता है उसको लेतने आपुचम से फीटा यह हमारे पास दो वेक्टर है तो डाइशन भी होगी दो वेक्टर है Пटा करना पड़ेगा उन दोनों वेक्टर आपस में किस एंगल पर लगे हुए ठीक है ए और बी दो वेक्टर है उनका हमें क्या करना है स्केलर प्रोडेक्ट अफ वेक्टर एंड बी स्केलर प्रोडेक्ट या इसको बोलेंगे डॉट प्रोडेक्ट डॉट का मतलब डॉट ही होता है यहां पर कैसे देखिए अगर एड़ बी कर दो तो रिजल्टेंट आता है एका मैगनिटूड बी का मैगनिटूड और यह भी स्केलर तीटा एक मैगनिटूड बी का मैगनिटूड कॉस अफ थीटा इसमें देखिए यह स्केलर यह है टोटल रिजल्टेंट क्या है वारे पास एक स्केलर है जबकि इधर वाली साइड क्या था एक वेक्टर था और डॉट एक वेक्टर यहां डॉट का मेनिंग दिखिए जब किसी नंबर को मल्टिप्लाई करते न तो 3.2 किया था उसको भी 6 लिख रहे थे लेकिन जब वेक्टर की बात आएगी तो इनका अपना अलग-अलग मतलग है और यहां पर दॉट का मतलब यहां पर अलग है और अप्राउस क्वाले में ठीक है why क्वेक्टर का 20 प्रोड़क्न कि हमने एक वेक्टर के ही साथ है किस छे तो यह गजी कुणना ओव हमें हमें दो वैक्टर के प्रोडेक्ट से इसे लिए इसका नाम क्या है स्टेलर we multiply a vector with a vector and we get a scalar quantity and this scalar quantity just a real number the scalar quantity this is known as a scalar product this is known as a scalar or dot product of two vectors dot product of two vectors to give us a good example of a vector dot product किया तो हमें क्या मिलता है कि scalar मिलता है और calculate कैसे करें उसको A.B. क्या ऐगा हमारे पास AB cos of theta ठीटा ठीक है physics में इसका क्या यूज होता है वो देखिए देखिए हमारे पास जिसे माल लेजिए को एक्जामपल ले लेते हैं इन फिजिएक्स वी डिफाइन है संग कि स्केलर फिजिकल कॉंटिटीटीज विद कि दा है पॉफ कि स्केलर प्रोडेक्ट कि विजिक्स में बहुत सारी जगें पर हम ऐसा स्केलर प्रोडेक्ट के यल्प से कुछ फॉंटिटीज को डिफाइन करेंगे जैसे कि हमारे पास कि फॉर एक्जामपल कि वर्क वर्क होता है एफ एस कॉस ओफ थीटा एफ एस कॉस ओफ थीटा ठीक है वर्क डन हमारे पास उसका फर्मुला होता है एफ एस कॉस ओफ थीटा तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं कि वर्क डन को लिख सकते हैं एफ वक्टर-दोट एस वक्टर जब हम इसको ऑपन करेंगे तो हमें मिलेगा .ण का होते है देखि दो एक्टर का .ण का दोटर का दोटर पहले एक्जपर का मैंगन wamेक्निटूड दूसरे का क्वें दूसरे का मैंगनिटूड कॉस्प थीटा तो देखिए है कि यह आप जब आगे पढ़ेंगे तो आप जानेंगे इनके बारे में कि पावर और फ्लक्स तो यह पास क्या है कि डौट प्रॉडक्ट है जो की हम कुछ फिज्ड दौट प्रॉडट क्या है दो वेक्टर का रोडेक्ट जो कि स्केलर आता है जिसके लिए इसका नाम क्या लखा गया है स्केलर प्रोडेक्ट भी स्कों हमें बोलते हैं ठीक है कुछ स्पेशल केसी जिसमें है देखिए हूं क्या है यह से माल लीजिए कि वैन थीटा इस जेरो डिगरी थीटा इस इकोल टू जीरो डिग्री ठीक है जिसे मानलों हमारे पास एक वेक्टर ए है एक वेक्टर बी है ठीक है दोनों के भी जैंगल के है जीरो डिग्री पैरलल है तो ऐसे में इनका दोट प्रोड़ेट्ट क्या आएगा हमारे पास इनका दोट प्रोड़ेट्ट आएगा ए डॉट बी है ए मैगनीटूड बी मैगनीटूड या देना बिना मोड के भी हम सिदा लिख सकते हैं पता है यह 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 क्या है इस ए वेक्टर का मैगनीटूड साथ में कॉस ओफ जीरो डिग्री और कॉस जीरो डिग्री यू ओल नौ वन होता है ठीक है तो ए डॉट बी क्या हो जाएगा मारे पास ए बी हो जाएगा और यह जो डॉट प्रोड़ेक्ट का रिजल्टेंट होता है यह मैक्सिमूम होता है ठीक है सेकेंड इसमें है कि वेन थीटा इज वन एक्टीड डिग्री माल लीजे वेक्टर ए यह है और वेक्टर बी यह है तो दोनों के बीच एंगल कितना है 180 तो ऐसे केस में हमारे पास ए डोर्ट बी क्या जाएगा अ बी कॉस ओफ वन एक्टी डिग्री क्या होता है माइनस वन यह हो जाएगा माइनस ए बी यह क्या होता है minimum होता है dot product और angle अगर कितना हो जाए 90 degree if theta is 90 degree इसका मतलब है कि दो vector अगर right angle पे है एक दूसरे के साथ vector a vector b angle 90 degree तो ऐसे में a dot b क्या आएगा 0 आएगा क्यों 0 आएगा क्योंकि cos 90 क्या होता है 0 होता है cos 90 0 तो सारी term में क्या हो जाएगी 0 हो जाएगी यह वाला result मैं लिख रहा हूँ यह हमें कई जगें पे काम आएगा जैसे कि दो vector दे दिये जाए हानलों हमारे पास इसी case का एक example कर गए है ठीक है तो example यह vector हमारे पास है 2i cap प्लस 3 j cap प्लस k cap ओके and b vector is equal to 2i cap प्लस m j cap प्लस 2 k cap इसलिए माइनस कर दो माइनस 2 k अच्छा चल इस example को नहां एक method और सीखने के बाद करते हैं अभी आपसे नहीं होगा देखिए मैं आपको पहले यह सिखा हूँ कि अगर आपको i, j, k, k term में वेक्टर दिया हो देखिए क्या है कि अगर आपसे यह बोला जाए simply कि एक वेक्टर यह है 10 newton एक वेक्टर यह है 5 newton ठीक है और इनके भी जैंगल है 30, 60 degree तो इनका dot product निकाल लिए माल लेजिए यह f1 है और यह यह f2 है तो क्या करेंगे f1 dot f2 हम इनका क्या find out पर है dot product अब इस situation में क्या है कि magnitude दे रखे हैं और angle भी दे रखा है हमें magnitude क्या दे रखे है 5 f1 क्या है 10 into f2 का magnitude चाहिए 5 cos of angle between them 60 degree तो यहाज अगर 10 into 5 cos 60 होता है 1 by 2 2, 5, 10 तो यह आजएगा 25 means f1 dot f2 यह आजएगा हमारे पास क्या एक dot product आगया 10 newton और 5 newton का जो की 60 degree पे एक्ट कर रहे थे ठीक है ऐसे में अगर situation कुछ इस तरह की दे दी जाए यह भी तो दो वेक्टर ही है ना मारे पास तो ऐसा हो तो एक example इसका देखे simple करते हैं a vector अगर है i cap plus j cap minus k cap b vector हमारे पास है 2 i cap minus j cap plus 3 k cap और आपको बोला जाएं कि a dot b करना है आपको ठीक है तो आप simply क्या करेंगे इस case में कि यह आता कैसे है यह मैं आपको एक और स्टेप के बाद बताऊंगा यह बट इसमें मैं आपको सीधा बता रहा हूँ ताक्यों एक्जाम्पन सोल होजह है कि कैसे हम 90-degree वाले को यूज कर सकते हैं तो देखिए इसमें क्या करना होता है आई आई वाले component को multiply कर दो टू और one two plus one और minus one minus one देखिए इसका component minus one इसका वन है तो क्या जाएगा one or minus one minus one फिर आएगा plus three 3 और माइनस 1 माइनस 3 का मतलब आ गया माइनस 2 इसका क्या अब यह आई का मल्टिप्लाइ क्यों किया जे जे का के का यह हम सीखेंगे लेकिन इससे पहला में यह कॉश्चन सॉल कर देता है हमने लिख दिया थे पहले देखिए यह इसमें क्वेश्चन यह है कि फाइंड दा वैल्यू ओफ एम इफ एंड बी आर परपेंडिकुलर यह बोलता है कि एम की वालू फाइंड आउट करिए अगर और बी परपेंडिकुलर है तो हमें पता है कि ए डॉट बी कैसे निकलेगा आई आई का कंपोनेंट मल्टिप्लाई तू तू फॉर जे जे का पलस थ्री एम इसका एम है इसका 3 है माइनस 2 इंटू 1 माइनस 2 इंटू 1 माइनस 2 आ जाएगा और हमें यह चीज पता है कि ए डॉट बी क्या आएगा असे में ए डॉट बी एक्वल टू यही तो है नूपर के डॉट भी जीरो आएगा कब जब दोनों और पर्पेंडिकुलर है तो इसे में 4 प्लस 3 एम माइनस 2 इकुल टू क्या होगे जीरो तो यह आजएगा 3 एम इस इकुल टू 4-2 कितना हो गया 4-2 होता है हमारे पास 2 तू अधर जाके क्या हो गया माइनस तो एम इस इकुल टू आगया माइनस 2 बाई 3 अगर एम की वालू माइनस 2 बाई 3 होती है तो ए और भी क्या होंगे पर्पेंडिकुलर होगे क्लियर बाद तो यह हमारे पास राइट एंगल पे जो दो वेक्टर उनका यूज इस तरह से कि दो वेक्टर में कुछ हमें फाइंड आउट करना हो और सिच्वेशन यह दे रखी हो कि वह दोनों पर्पेंडिकुलर है तो हम उनके जो डॉट प्रोडेक्ट है दोना इसको डॉट प्रोडेक्ट ऑफ और्थो गॉर्णल यॉनिट वेक्टर अनुड्यू यूनिट वेक्टर्स ए और्थो प्रोडेक्टर्स क्या ताद याद करें हैं वह वह पास होते हैं ढई कैब जे चैब इंड जो वेक्टर जो यूनिट वेक्टर लेटा फरपेंडिकुलर वेच अगर मैं कहता हूं कि आई डॉट जे तो बताये क्या यज़ आएगा आई और जे दौन गए ये तो और परफेंडिकुलर वाले का अलिसद डॉट पने क्या आता है जीरो ऐसे मैं कर दो जे डाओ के जे और के भी परफेंडिकुलर अपस्वें 90 डिगरी पर मुच्वली पर्पेंडिकुल हो लिए तो सारे यह भी क्या आएगा जीरो ठीक है ऐसी एगर मैं कर दूं कि के डोट आई तो यह क्या आएगा यह भी जीरो इसका मतलब है कि और्थोग औरनल यूनिट वेक्टर्स का डॉट प्रड़क्ट क्या आएगा हमारे पास जीरो आउट जीरो एगा तोज्डाई क्या होगा तो यह क्या है और तो त्डुक्त और उसके बाद मैं आपको जो यह जीरो क्या है यह दोट मोड़क्ट कैसे था वो सिखाती हो कि अब में पता चलिए ना आई डॉट जे क्या होगा जे डॉट के क्या होगा के डॉट आई क्या होगा यह तो ए कि हम आवे कर सकते हैं इसको एसे जिसमाल लेक वेक्टर दिया हुआ है जर्नली एक्स आई कैप प्लस एवाई जे कैप प्लस एजेड के कैप यह एक वेक्टर दिया हुआ है ठीक है अबी वेक्टर वह है बी एक्स आई कैप प्लस बी जेड के क्या ठीक है तो ए डॉट बी क्या आएगा simple multiplication यह एक तरह से axi, मिलब जो method हमारा multiplication का होता है इसमें वो भई है, जैसा कि हमारे पास हम ने अभी तक सीखा है जैसे x plus y को y plus z से multiply करना उत कैसे करते हैं same वैसी करें इसमें बस बीच में dot लगाते रहेंगे axi cap plus ayj cap plus azk dot bx i cap plus b y j cap plus b z k cap, यह bx, b y, b z क्या है, यह b के ही component है, x के लोंग, y के लोंग, z के लोंग, और उसके साथ इसका vector लगा हुए देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, ax को सभी से multiply करेंगे, तो क्या आएगा देखिए, axi cap dot bx i cap अब इस वाले case में देखिए, अगर मैं कहूँ कि i dot i j dot j k dot k, क्या आएगा अगर मैं इसमें आप से पुछूँ कि i dot i, j dot j, k dot k, क्या आना चाहिए, देखिए, इसको बोलते हैं हम, self dot product यह नंबर 5 पर कर लीजिए, safe dot product, मतलब vector का खुद के साथ ही, dot product, जैसे की a dot a, क्या आना चाहिए, a magnitude, a magnitude, है न, साथ में a का a के साथ angle क्या होगा, 0 degree, तो क्या जाएगा, cos 0, इसका मतलब यह क्या आएगा, a square आएगा, खुद का, खुद के साथ ही, square में अपने पास, resultant आ जाता है, dot product का, ऐसे ही देखिए, i dot i क्या होगा, i का magnitude, फिर i का magnitude, और दोना मेंगल क्या है, 0, i का magnitude क्या होता है, 1, ठीक है, और cos 0 भी क्या होता है, 1, तो means, i dot i, 1 आएगा, j dot j, भी वी वन आएगा, k dot k भी, 1 आएगा, clear बात, यहां से, self dot product का मतलब होता है, vector का, खुद के साथ ही, क्या, dot product, तो a का a के साथ dot product करेंगा, तो a का a के साथ angle क्या होगा, 0 न, तो cos 0 क्या होता है, 1, a क्या होता है, यह, square होगा, same है, इन में magnitude 11 here, cos 0 भी 1 होता है, तो हमारे पास क्या जाएगा, 1, तो, इसका use इसमें ह होगा, ठीक है, a x i cap plus b x i cap, हो गया, okay, plus a x i cap, a x i cap, a x i cap को अब इसके साथ करेंगे, dot by j cap, फिर a x i cap को इसके साथ करेंगे, plus a x i cap dot b z k e cap, ठीक है, ऐसे ही same हमारे पास, यह सारे, ऐसे multiply होते चले जाएगे, देखिए, क्योंकि हमने, अब यह तो किसको क्या है, a x को multiply गेंगे, सभी के साथ, अब किस क्या करेंगे, अब हम a y को सभी के साथ multiply करेंगे, ठीक है, तो देखिए क्या आएगा, इसी से आगे continue करते करेंगे हम, plus a y j cap dot b x i cap, clear, plus a y j cap dot b y j cap, plus a y j cap dot b z k cap, plus a y j cap dot b z k, plus, a z k cap dot b x i cap, plus a z k cap dot b y j cap, इसका इसके साथ, फिर इसका इसके साथ, plus a z k cap dot b z k cap, अब यहां से देखिए, क्या लगता है हमें, देखिए, यह scalar है, यह scalar है, इसको हम ले लेते हैं, भार, बचे का अंदर i dot i, i dot i क्या होता है, one, तो ax bx, ax bx, plus, i dot j क्या होता है, i dot j तो 0 होता है, इसका मतलब है कि यह term क्या हो जाएगी, 0, और i dot k क्या, i dot k या k dot i, community होता है, भी बताएंगे property हम, तो i dot k होता है, k dot i हो, वो क्या होता है, 0, तो इसमें देखिए, जो i, i के component multiply होए थे हमारे पास, ax bx, वोई आया, अगले वाले में ये भी 0 हो जाएगा, और ये भी 0 हो जाएगा, सिर्फ j j वाला बचेगा, ay by plus, फिर इसमें सिर्फ k वाला बचेगा, ये दोनों 0 हो जाएगे, clear, फिर आजएगा az bz, तो फाइनली ये वही चीज आ गई ना, कि a और b का dot product कैसे करेंगे, i, i का multiply, j, j के component multiply, plus k, k के component multiply, i, i वाले, j, j वाले, और k, k वाले, ये हमारे पास क्या आ गया, actually a dot b आ गया, सबज में आया, तो ऐसे हम क्या कर सकते हैं, dot product कर सकते हैं, जिसे simply हम एक example हो और ले लें, क्या, एक vector हमारे पास a है, i cap, minus j cap, plus 3 k cap, vector b है, 2 i cap, plus 3 j cap, plus k cap, मुझे find out करना है, a dot b, ठीक है, अब a dot b कैसे find out होगा, इसके अंदर भई, i, i वाले component multiply कर दो, 2, minus, j, j वाले component multiply कर दो, minus 3, k, k वाले, plus 3, यह cancel out क्या है, 2, 1, 2, 3 minus 1, minus 3, 3, 1, 3, हमारे पास finally क्या गया, 2, a dot b, ऐसे हम क्या कर सकते हैं, dot product find out कर सकते हैं, किसी की नहीं, दो vector का, जो i, j, और k की term में हमें दिये हुए हैं, ठीक है, तो समझ आया, कैसे हम dot product कर सकते हैं, ठीक है, self dot product का मतल्द होता है, vector का, खुद का, खुद के साथ ही, जैसे कि i का i के साथ, i cap एक vector है, unit vector, ठीक है, तो इसको self dot product बोलते हैं, a का i के साथ कर लें, b का खुद b के साथ हो जाए, ठीक है, तो उसको हम self dot product बोलते हैं, तो हमने एक किया था, a dot a, ठीक है, तो क्या आया था, a magnitude का square, a resultant आया था, ठीक है, अगर हम चाहें, तो इसको ऐसे भी लिख सकते थे, a magnitude, कि हम उस square को उधर वाली साइड लेके जाए, a dot a पे, अंडरूट हो जाएगा, clear बात, अब इसमें, देखिए, अगर हमारे पास, दो vector के बीच, angle की बात हो, तो ऐसे भी find out कर सकते हैं, हम देखिए, vector a दिया हुआ है, vector b दिया हुआ है, a dot b, यह हमारे पास होता है, a b cos of theta, यह हमने find out कर लिया, यह हमें पता है कि, यह ऐसे, इसका dot product होता है, ठीक है, अगर मैं कौँ, cos theta क्या हो जाएगा, तो आप क्या होगे, a dot b, divide by, a a b, है ना, कैसे, देखो, कोई vector दे दिया जाए, a vector, i plus j, plus k, b vector दे दिया जाए, 2i, plus 3j, plus k, minus k, ठीक है, और आप से पुछा जाए, find the angle between a and b, find the, angle between, a and b, तो आप क्या करेंगे, आपको पता है कि, cos theta का formula होता है, a dot b, divide by, a b, ठीक है, तो a dot b, हमने सिखा, find out करना, ii वाला multiply, jj वाला multiply, k के वाला multiply, ठीक है, a और b क्या है, a का magnitude है, b का magnitude है, ओके, तो देख, a का magnitude क्या आएगा, इसके component का square, plus j के component का square, plus k के component का square, under the root, means 1 plus 1 plus 1, root 3 हमारे पास क्या आगया, a का magnitude आगया, ऐसे b का magnitude ले लो, क्या आएगा, 2 का square, 3 का square, minus 1 का square, 2 का square, plus अगला component, 3 का square, plus minus 1 का square, a का component का है, minus 1 है, तिया आजाएगा, 2 to 4, plus 9, plus 1, 9, 10, 14, root 14, b का magnitude आगया, और a dot b क्या आएगा, देखिए, a dot b, देखिए तो, 2, a dot b होता है, i, i का component का, multiply कर दो, इसमें, दोनों में, 2 into 1, 2, plus 3 into 1, 3, minus 1 into 1, 1, ठीक है, यह आगया, माने पास, 5 minus 1, 4, यह a dot b आगया, अब आप, easily क्या find out कर सकते हैं, cos theta find out कर सकते हैं, cos theta is equal to, a dot b, मतलब 4, by root 3, and root 14, यह आजाएगा, 4 by root 42, तो theta क्या आजाएगा, cos inverse, 4 by root 42, theta क्या आजाएगा, cos inverse, 4 by root 42, randomly हमने data लिया हुआ था, हमारे पास, ठीक है, इसलिए, exact value नहीं निकल पाई, तो हम क्या करें, इन्वर्स में छोड़ देंगे, तो ऐसे हम, दो vector के बीच, जो i, j और k की टम में दिया हुए हमें, उनके बीच, आगे इसमें, dot product की कुछ प्रॉपर्टी, पहला इसमें है, dot product is a commutative, इसका मतलब क्या होता है, देखें, कि अगर हमारे पास, a dot b दिया हुआ है, तो उसको हम क्या लिख सकते हैं, b dot a, और ये दौनों equal होंगे, a dot b is equal to, means अगर आपके पास, a और b दिया हुआ है, और आपको पोला गया है, कि आप a dot b find out करिए, अगर आप b dot a b find out करते हैं, तब भी वही result आएगा, जो a dot b में आता है, ठीक है, तो इसी तरह जैसे माल लीजिए, i dot j, equal to क्या होगा, j dot i, अभी हम कर रहे हैं तरह पीछे, तो i dot j और j dot i, दोनों ही क्या हो, i dot j क्या होता है, j dot i भी क्या होगा, 0, ठीक है, ऐसे हमारे पास, j dot k, तो वो होजाएगा, k dot j के equal, k dot i, तो i dot k, एक ही बात है दुनों में, ठीक है, तो इसको बोलते है, dot product is a commit, यह commute करता है, committed मतलब, अगर a dot b है, तो उसको b dot a करेंगे, तब भी क्याएगा, वो equal आएगा, ठीक है, दूसरा इसके अंदर है, dot product is a distributed, dot product is a distributed, distributive, distributive, ठीक है, dot product distributive in the sense, कि, अगर मालो, a dot b plus c दिया होगा है, तो उसको क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे इसको, a dot b plus b dot c, यह दोनों equal होगे है, ठीक है, इसको क्या बोलते है, dot product, यह distributive property होती है, कि a dot b plus c, को हम क्या लिख सकते है, a dot b plus b dot c, यह तो यह इसको अबे करता है, अगर आपने यह find out किया, या फिर आपने यह, तो क्या होगे हो, same ही होगे, इसके बाद इसके अंदर को जो right angle वाला था, वो हम पढ़ चुके हैं, कि dot product में, जो right angle है, अगर दो vector right angle पर होते हैं, तो उनका क्या आता है, हमारे पास resultant है, zero आता है dot product में, ठीक है, उसके बाद इसमें न, एक दो questions हम देखते हैं, ठीक है, देखिए, यह कहता है कि, एक दो exam पर लेते हैं, dot product के, यह बलता है कि, if a plus b का mode, किसी पर mode लग जाता है, उसका मतलाब समझते होंगे, कि वो उसके magnitude की बात कर लेए, ठीक है, a plus b का mode, equal to है, a minus b के mode के, equal to कह है, a minus b mode, तो उसने पुछा है, then angle between a and b, then find, angle between a and b, ठीक है, तो a और b के बीच, angle क्या होगा, वो बताने हैं आपने, clear, तो देखिए, solution में, अगर a plus b है, equal to a minus, यह minus है, a minus b, a vector minus b vector का mode, इसमें दोनों साइड स्क्वाइर कर लो, squaring on both sides, squaring on both sides, अगर हम दोनों साइड स्क्वाइर करते हैं, तो देखिए हमारे पास, क्या आएगा इसके इंदर, आपको vector addition याद है, देखिए, a plus b, a plus b, a vector plus b vector, उसका magnitude, कैसे निकालते थे हम, a square plus b square, plus 2ab, cos of theta, under the root, यह क्या था, a vector plus b vector का mode, लेकिन हमारे पास, तो क्या है, square b है, तो square कर दीजिए, ऐसे ही, same, a minus b, a vector minus b vector का क्या करते थे, देखिए, हम कहते थे, a square, plus b square, minus 2ab, cos of theta, और under the root भी होता था, और अब इसका क्या है, square है, बई, मैंने आपको चिखाया हुआ है, कि a vector plus b vector का magnitude कैसे निकालते हैं, a square plus b square plus 2ab, cos of theta, लेकिन इसका, to square b है, तो हम इसका square भी करते हैं, root तो आएगा, इसके according, इसके साथ के, square से रूट क्या होगे दोनों जोगे, cancel out, तो देखिए, a square plus b square plus 2ab, cos of theta, is equal to a square plus b square minus 2ab, cos of theta, a square b square, दोनों साइड कट गए, cancel out, a square नई square को मार दिया, b square नई square को, ये वाला इदर आके plus हो जाएगा, तो ये total हो जाएगा, 4ab, cos of theta, 2ab, cos of theta ये है, और ये इदर आके plus का होगे, equal to 0, मैं इस 4 को अगर छोड़ दूँ, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, a dot b, मतलब 4 को हम multiply रख ले, a dot b, equal to 0, क्या ही है, वही है, देखो, क्योंकि मैं a dot b को open करूँँगा, तो वापिस से क्या आएगा मेरे पास, a b cos theta ये आएगा ना, और ये, a dot b equal to 0 है, 4 का कोई रॉल नहीं है, क्योंकि 4 not equal to 0, जा तो 4 0 की equal हो, ये a dot b equal to 0, 4 तो 0 हो नहीं सकता, तो a dot b 0 है, इसका मतलब है, कि a perpendicular b है, क्या आपका अंसर आगे है, means, ये दोनो 90 degree पे हैं, तभी ये 0 आ सकता है, ये हमने पढ़ा है, दोनों vector अगर 90 degree पे हो, तो उनका dot पढ़ा है, 0, और हमारे सामने a dot b, a b cos of theta ही है, तो a dot b equal to 0, इसका मतलब क्या है, कि a perpendicular to b है, ओके, next question है, कि if a vector plus b vector dot, a vector minus b vector equal to 0 है, then prove that a magnitude equal to b magnitude, तो देखिए, इसमें, क्या आएगा हमारे पास, a vector plus b vector dot, a vector minus b vector equal to 0 है, हम इसका dot product करते हैं, अपने तो बुदिक्लिकेशन का rule, उसके हिसाब से a dot a, minus a dot b, plus b dot a, minus b dot b, equal to 0, तो देखिए, a dot a क्या आएगा, याद करिए, self dot product a square आएगा, minus a dot b, ये plus b dot a को क्या मैं, sorry, plus a dot b लिख सकता हूँ, कहने का मतलब ये है, कि ये जो b dot a है, उसको a dot b लिखा जा सकता है, कौन सी property, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, minus b square equal to 0, ये b dot b, b square ही तो आएगा, तो ये देखिए, ये cancel out होगे, a dot b minus में, और plus में a dot b, तो हमारे पास क्या आया, a square minus b square equal to 0, इसका मतलब a square equal to b square, इसका मतलब a equal to b, ये magnitude है, ठीक है, तो ऐसे हम dot product के, कुछ questions को सौले कर सकते हैं, और physics में dot product का, बड़ा importance है, मैंने आपके example दिया भी था, कि जैसे हम formula पढ़ते हैं, वरक डन का होता है, fs cos of theta, और यहीं से हम करेंगा, उसको f dot s, हम ऐसे भी लिख सकते हैं, यहीं से बता देंगे, कि यह वरक डन जो हैं, एक scalar quantity है, क्यों scalar quantity है, क्यों scalar quantity है, पता है कि दो वेक्टर का, dot product जो भी आएगा, वो scalar आएगा, इसलिए इसको scalar product बोलते हैं, जैसे magnetic या electric flux भी होता है, चलिए power के बारे में देख लेते हैं, power होती है हमारे पास, actually w by t, ठीक है, तो w हमारे पास क्या है, f dot s by t, f dot, और s by t, distance upon displacement upon time, क्या होता है, speed, sorry velocity, तो क्या हो गया, देखिए, f, एक vector quantity है force, velocity एक vector quantity है, दोनों vector का dot product की या, तो एक third quantity मिली, जिसकों की power कहते हैं, बड़ दो vector का dot product, वो power क्या होगी, scalar होगी, कहां से पता चलता है, scalar product से पता चलता है, तो इस तरह से हम, magnetic flux होता है, b dot a लिखते हैं उसको, जब पभी बढ़ेंगे, तो आप समझ में आएगा, कि क्या होता है वैसे, लेकिन देखिए, फिर से ये quantity क्या होगी, ये दो vector का dot product है, तो ये magnetic flux, फिर से क्या होगी, scalar, क्या है ये, magnetic flux, तो dot product बड़ा important है, हमारे लिए physics में, काफी हूज है इसका, इसको यहां तक कर लेना, ठीक है?